हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप चाहते हैं कि मैं सारे ही ब्रोकर्स के डिसएडवांटेजेस के वीडियो बनाऊं, तो दोस्तों उसी सीरीज़ में आज मैं बताने वाला हूं axis securities यानी कि एक्सिस बैंक का जो डीमैट अकाउंट है axis direct, उसके डिसएडवांटेजेस के दोस्तों बात करेंगे आज इस वीडियो के अंदर। दोस्तों डिसएडवांटेजेस की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ ऐसे features बता देना चाहता हूं जो यहाँ पर Available हैं। यहाँ पर सारे ही दोस्तों basic basic features mostly available हैं, जैसे कि आप इक्विटी, कमोडिटी, करेंसी में ट्रेड कर सकते हैं। एडवांस ऑर्डर टाइप्स आपको यहाँ पर काफ़ी मिल जाते हैं। और दोस्तों इसके अलावा अगर आप मोबाइल ऐप से ट्रेड करना चाहते हैं तो उनके दो मोबाइल ऐप है दोस्तों, एक है axis direct और एक है axis direct ring. हालांकि axis direct जो है उसकी रेटिंग थोड़ी सी कम है, 3.1 स्टार, लेकिन जो axis direct ring है वो इनका एडवांस ऐप है और वहाँ पर आपको अच्छे features हैं और उसकी रेटिंग भी दोस्तों बढ़िया है, 4 से ऊपर है। अब दोस्तों इसके बाद अगर बात करें हम यहाँ पर दूसरे features की, तो जैसे कि स्टॉक में एसआईपी यहाँ पर यहाँ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको अदर features जैसे कि global investing का फीचर, ये सब भी दोस्तों यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ Available हैं। अब दोस्तों बढ़ते हैं डिसएडवांटेज की तरफ। दोस्तों डिसएडवांटेज बताने से पहले मैं एक बार और आपको ये रिमाइंड करवा दूं कि दोस्तों axis securities को डिफेम करने का मेरा कोई पर्पज़ नहीं है। मैं दोस्तों ये डिसएडवांटेज सिर्फ इसलिए बताता हूं ताकि आपको नॉलेज हो सके, जानकारी हो सके और उसके बाद आप डिसीजन ले सके कि यहाँ पर आपको डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहिए या नहीं खुलवाना चाहिए। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। मेरा नाम है vikas meena, आप देख रहे हैं MyCompany. तो दोस्तों पहली डिसएडवांटेज यहाँ पर यह है कि जो उनका अकाउंट ओपनिंग चार्ज है वो दोस्तों नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, यानी कि एक हज़ार रुपये आपको अकाउंट ओपनिंग में देना पड़ता है। तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा है। अब दोस्तों इसके अलावा अगर सेकंड डिसएडवांटेज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो कमोडिटी और करेंसी के जो ब्रोकरेज चार्जेस हैं वो दोस्तों दूसरे ब्रोकर से, यानी कि एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई सी जो बैंक है उनके जो ब्रोकरेज अकाउंट है उनके साथ मैंने इसको कंपेयर करके देखा है, तो वहाँ के कंपैरिजन में यहाँ पर आपको करेंसी और कमोडिटी के जो ब्रोकरेज चार्जेस हैं वो ज़्यादा हैं। तो axis securities में आपको करेंसी कमोडिटीज़ के ब्रोकरेज चार्जेस थोड़े से हायर पे करने पड़ते हैं। तो अगर आप करेंसी और कमोडिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए axis securities सूटेबल नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं Third Disadvantage की। तो दोस्तों Third Disadvantage में आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो इनकी ब्रांचेज हैं, यानी कि मैं डेडिकेटेड axis direct की ब्रांचेज की बात कर रहा हूँ, मैं एक्सिस बैंक की ब्रांचेज की बात नहीं कर रहा हूँ। एक्सिस बैंक की तो दोस्तों करीब करीब छियालीस सौ ब्रांचेज हैं पूरे इंडिया में, लेकिन जो axis direct है, जो इनका डीमैट अकाउंट सर्विसेज का जो प्लेटफॉर्म है, उसकी दोस्तों डेडिकेटेड ब्रांचेज सिर्फ सिक्सटी टू के अराउंड है। यानी कि अगस्त 2021 का ये डेटा मैं बता रहा हूँ, अगस्त 2021 में इनकी जो ब्रांचेज हैं वो करीब करीब 62 के अराउंड है। वहीं अगर बात करें एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई की, तो दोस्तों उनकी ब्रांचेज करीब करीब ढाई सौ से लेकर 300 के बीच में है। तो दोस्तों इस तरीके से इनकी जो ब्रांचेज हैं वो काफ़ी कम है दूसरे बैंक्स के डीमैट अकाउंट्स के कंपेरिजन में। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट डिसएडवांटेज की अगर बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो उनका Trading Terminal है, यानी कि जो सॉफ्टवेयर ये प्रोवाइड करते हैं ट्रेडिंग करने के लिए, हालांकि इनका एक फ्री सॉफ्टवेयर भी है, लेकिन अगर आप एडवांस ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो जो उनका एडवांस ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर है वो चार्जेबल है, तीन हज़ार रुपये सालाना आपको उसके लिए पे करना पड़ता है।
तो अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट डिसएडवांटेज की, नेक्स्ट कौन की। तो दोस्तों यहाँ पर जो नेक्स्ट डिसएडवांटेज है, जो नेक्स्ट कमी है, वो ये है कि जो इनका जो स्क्वायर ऑफ टाइमिंग है, तो दोस्तों जो स्क्वायर ऑफ जो आप ट्रेड्स को करते हैं डे के लास्ट में, वो जो तो टाइमिंग इनकी सवा तीन बजे की, यानी कि तीन बजकर पंद्रह मिनट पर यहाँ आपके सारे ट्रेड्स को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। लेकिन दोस्तों एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक के पास ये फैसिलिटी है कि वो तीन पच्चीस तक और तीन तीस तक आपके ट्रेड्स को कंटिन्यू रखते हैं। दोस्तों लास्ट के पंद्रह बीस मिनट में काफ़ी वॉलेटिलिटी होती है दोस्तों मार्केट में, और उस वॉलेटिलिटी की वजह से आपके प्रॉफिट और लॉस डिसाइड होते हैं। कभी-कभी उन पंद्रह मिनट में आपको बहुत ही ज़्यादा लॉस हो भी सकता है और कभी-कभी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी हो जाता है। तो दोस्तों वहाँ पर वो पंद्रह मिनट का आप ट्रेड और उस टाइम का जो वॉलेटिलिटी है उसको एंजॉय नहीं कर पाएंगे। इस वजह से दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि अगर आप लास्ट टाइम का जो ट्रेड है उसको एंजॉय करना चाहते हैं तो दोस्तों आईसीआईसीआई और एचडीएफसी आपके लिए ठीक है। axis securities में आपको ये फैसिलिटी अभी Available नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से ये कुछ डिसएडवांटेज हैं जो axis securities की आपको जानना जरूरी है डीमैट अकाउंट खुलवाने से पहले। दोस्तों इन डिसएडवांटेजेस को जानने के बाद आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और दोस्तों साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए ताकि आपको इस तरीके के नोटिफिकेशंस लगातार मिलते रहें। दोस्तों अगर आपने अभी तक अपना कोई डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Upstox में और एंजल ब्रोकिंग में अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाकर आप अपना डीमैट अकाउंट जरूर खुलवाइए। दोस्तों मैं मिलूंगा नेक्स्ट संडे दोपहर बारह बजे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।